Welcome back to my channel Nilu's classroom. आओ कुछ नया सीखें। भारत एक ऐसा देश जहाँ पे विभिन्न धर्म और जाति के लोग रहते हैं। हमारे देश में चार मुख्य धर्म के लोग रहते हैं। इनके अलावा भी दूसरे धर्म के लोग हमारे देश में रहते हैं। तो चलिए आइए जानते हैं कि जो मुख्य धर्म हमारे यहाँ पे पाए जाते हैं उनके बारे में, उनकी पवित्र पुस्तकों के बारे में और उनके पूजा घर के बारे में हम कुछ जानते हैं। तो यह जो पहला हमें दिख रहा है ये है मंदिर। इसमें देवी देवताओं की मूर्तियाँ होती हैं। हिंदू धर्म के लोग ईश्वर को एक मानते हैं, लेकिन वे ईश्वर की अलग-अलग शक्तियों को अलग-अलग देवी देवता के रूप में भी स्वीकार करते हैं। इसलिए इनकी अलग-अलग परंपराएं भी हैं और अलग-अलग धर्म ग्रंथ और गुरु, गुरु भी। हिंदू लोगों के प्रमुख ग्रंथ हैं चार वेद, अठारह पुराण, रामायण, महाभारत और गीता। गीता भगवान श्री कृष्ण का उपदेश है, जो सबसे प्रमुख धर्म ग्रंथ है। इसके अनुसार सभी प्राणियों के अंदर ईश्वर है, इसलिए हमें सबसे अच्छा व्यवहार करना चाहिए, सबसे प्रेम करना चाहिए और कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। ये दूसरा चित्र मस्जिद का है। इसमें अल्लाह की पूजा होती है, जिसे हम इबादत कहते हैं। ये मस्जिद मुस्लिम धर्म मानने वालों का पूजा घर होता है। इस धर्म के अनुसार अल्लाह एक है। अल्लाह के पवित्र आदेशों को मानकर सच्चाई और भाईचारे की राह पर चलने वाला ही सच्चा मुसलमान होता है। और इनकी पवित्र पुस्तिका कुरान होती है। ये तीसरा गुरुद्वारा है, सिख धर्म मानने वालों का पूजा घर। सिख धर्म के लोगों का पूजा घर गुरुद्वारा कहलाता है और इनका पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब है। इसके अनुसार ईश्वर एक है। गुरु के आदेशों का आदर सहित पालन करना ही सबसे बड़ा कर्तव्य है। गुरु नानक ने इस धर्म को प्रारंभ किया था। गुरु गोविंद सिंह ने इस धर्म को देश रक्षा का माध्यम बनाया। सच्चाई, प्रेम, अच्छा व्यवहार और भाईचारा इस धर्म का मुख्य उपदेश है।
चौथा है गिरजाघर। यह ईसाई धर्म के लोगों का पूजा घर है। इसे चर्च भी कहते हैं। ईसाई धर्म के लोगों का पूजा घर। ईसाई धर्म के लोग पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। इनकी पवित्र पुस्तक है बाइबल, जिसमें दया, सेवा, क्षमा और दूसरों की भलाई करने की शिक्षा दी गई है। ईसाई धर्म की शुरुआत जीसस क्राइस्ट ने की थी। अपने ऊपर अत्याचार करने वालों को भी उन्होंने क्षमा कर दिया था। इस धर्म में भी ईश्वर को एक माना गया है। हमारा काम उसी के आदेशों का पालन करके दीन दुखियों की सेवा करना है। ये पांचवा है जैन मंदिर। जैन मंदिर भगवान महावीर को मानने वाले लोग होते हैं। भगवान महावीर ने अनुशासन का पाठ पढ़ाया। उन्होंने हर तरह की बुराई से दूर रहने की शिक्षा दी। इस धर्म में दया और सेवा को सबसे बड़ा गुण बताया गया है। इसमें जीवों को दुख पहुंचाना और उन्हें मारना सबसे बड़ा पाप बताया गया है। और ये पांचवा है बौद्ध मंदिर। भगवान बुद्ध के मानने वाले जीवों पर दया करने, उन्हें ना मारने को सबसे बड़ा धर्म मानते हैं। दया, करुणा, प्रेम और शांति इस धर्म का संदेश है। इसका प्रमुख ग्रंथ है धम्मपद। दुनिया में बहुत से और भी धर्म हैं, जैसे यहूदी, पारसी, बहाई आदि। इन सारे धर्मों के लोग इस संसार में शांति और प्रेम के साथ रहते हैं। और हमारे भारत में कुछ जो मैंने अभी धर्म और उनके पूजा घर बताए, वही सबसे ज़्यादा हमारे देश में होते हैं। लेकिन एक छात्र का धर्म है पढ़ना और उनका मंदिर है उनके विद्यालय, उनके भगवान हैं उनके शिक्षक, उनके गुरु और उनके ज्ञान और उनकी पवित्र पुस्तिका है किताबें। और मन लगाकर पढ़ना ही हर एक छात्र की असली पूजा होती है।